एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए फ्रेंड्स आज हमें अपने जीवन में पावर को ओनर करना है आपका पावर के लिए आपके मन में इजदत नहीं है आपको लगता है कि पावर किसी को करप्ट करता है पावर is bad देन युकेन आटेक देट आप पावर पावर इस यौर नाचुरल ट्रेट पावर को आपको रेस्पेक्ट करना है पावर is the ability to change the environment in your favor हमें जानना है कि जिन्दगी में जितनी भी healing modalities होती है they all work on healing the chakra only चाए वो रेकी हो, चाए प्राणयाम हो, चाए अरोमा थेरपी हो, चाए कलर थेरपी हो सारी therapies जो है वो चक्र को ही बैलन्स करती है चक्र को बैलन्स करना मतलब health, prosperity, harmony, etc चक्र को ही बैलन्स करके योग होता है और चक्र को ही बैलन्स करके हमें जीवन में success मिलती है मनिपुर चक्र के लिए आप पीले रंग के वस्र पहन सकते हैं आप बारा मुखी रुद्राक्ष धारन कर सकते हैं आप रूबी पहन सकते हैं अगर हम वास्तु देखते हैं तो घर का जो south east कोना होता है वो अगनी कोन होता है घर का south east वास्तु पुरुष की नाभी होती है अगर kitchen south east में होता है तो पूरे घर में शक्ती और energy रहती है और symbolically हमारे भी नाभी में हमारा digestion और हमारा stomach होता है जो एक geometry है pyramid it represents the मनिपुर चक्र जो pyramid है वो fire in the middle होता है it is called fire in the middle अब pyramid को आप घर में कहीं भी रखते है वो अगनी का प्रवाव होता है and अगनी is शक्ती अगनी is also a cleanser जो सारे दुष प्रवाव को नश्ट करती है अगनी में ऐसे गुण है उसमें कुछ भी डालो वो नश्ट हो जाता है मैं आपको मनिपूर चक्र की मुद्रा बताना चाहती हूं इनको separate कर दीजिए so that it forms like a triangle अपने right thumb को left thumb के उपर रखिए अपने हाथ की position अपनी नाभी के उपर रखिए और ऐसी position में आप रम का चांट कीजिए 15 से 20 मिनिट में आपके पूरे शरीर में अगनी का प्रवाव हो जाएगा आप ये मुद्रा रखेंगे तो पूरे दिन आप energized feel करेंगे तो friends अब हम जानते हैं कि हमने ये मानव जीवन क्यों लिया है हमने मानव जीवन क्या कुछ experience करने के लिये लिया है क्या हमने कर्म काटने के लिये लिया है और क्या हमने मोक्ष प्राप्ट करने के लिये लिया है फ्रेंड्स हमने मानव जीवन केवल सेल्फ रियलाइजेशन के लिए लिया है हम आपने बहुत करना चाहते हैं हम स्वैम को पहचानना चाहते हैं और पावर हमारा नैचुरल ट्रेट है जिसे हमें पहचानना है आज हमें कुछ नहीं सीखना है सब कुछ हमारे अंदर है तभी हम जब मेडिटेशन करते हैं तो हमें सारे सवालों के उत्तर मिल जाते हैं आज मैं आपको गायती मंतर के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ ये बहुत ही पावरफुल मंतर है आप डेली इसको एक घंटा सुनिए और इस पर केवल मेडिटेट कीजिए आपका कोई भी सवाल है मंतर से आपको उसका उत्तर मिलेगा आपकी कोई भी negativity है कोई भी stress है अगर आप इस मंतर को सुनते हैं वो चली जाती है तो मैं आपको बताती हूँ मनिपुर चकर के क्या affirmations है मैं अपनी राय का समान करता हूँ I honor my own opinions मैं दूसरों के विचारों को उनकी राय के रूप में मानता हूँ I honor the opinions of others as their opinions मैं स्वतंत्र हूँ और दूसरों को स्वतंत्र होने की अनुमती देता हूँ I am independent and I allow others to be independent too मैं अपने और अपने प्रियजनों में अनुशासन, शक्ती, विकास और सफलता देख रहा हूँ I see honesty, discipline, success, health and progress in myself and my dear ones तो आज हमने मनीपूर चक्र के बारे में जाना और ये चक्र जब प्रबल होता है तो हमारी जीवन में power होता है Power to take action, power to change environment in your favor Power to lead, power to organize इस चक्र को balance करने के लिए हम रुद्राक्ष और रत्न की सायता ले सकते हैं मंत्र कह सकते हैं, कलर थेरपी कर सकते हैं और गायत्री देवी का ध्यान कर सकते हैं अब देखिए इंडिया के best astrology expert पूरे वीडियोस देखने के लिए Google Play Store पर डाउनलोड करें astrology TV app Amazon Fire Stick पर डाउनलोड करें astrology TV app Airtail DTH पर सब्सक्राइब करें अस्टरवानी चैनल Dish TV और D2H पर सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया अस्टरवानी चैनल